पंडीची चादी की सारी समगरी आ गई है कोई कमी तो नहें रहे गई ना सरु उत्तम उत्तम बेऊस्था तो पंडीची शादी की विदी शुरू करने में और कितना टाइम है हो गया है मोर्द बरवदू को बुलाईए पांचों बरवदू को ले करके यहां पर पहुंच जाएं पांचों बरवद बरवदू को बाहँ पर पहां पर पहां पर ले पहां पर प्लोंग को बाहां पर प्लोंग जाएं पर बदू एक दूसरे को माला पहनावे वागरदार जंब्रक्त वागरदार करते हां तूसरे को वागरदार जंब्रक्त को वागरतवंशन झालर जंब्रक्त यागर्णल एक वागरदा जंब्रक्त झाल झाल चाल झाल देख्षा क्या हुआ बिटा ? देख्षा क्या हुआ भीटा ? बोलो बिटा ? मैट रख भूला धरलाता हूं , जल दी जो देख्षा ? जेञए जुर्काहे गलेम बीटा, बेटा, बोलो ना जिक्षा कुछ बोलो न, बीटा जोटर रस पांच von पर आरा रहा है जिक्षा जिक्षा कोज्च जो lleva Δनी कोई पानि राज चार के से जिक्षा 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 क्या हो तुमें निक्षा निक्षा इखाए खोली निक्षा मुझे चोड के नहीं जा से निक्षा इक्षा इस तो गरभर होगी एस यदी को इनफोब कर देना जाए पर मैंनी आपको फोन किया था मैं यहा का मैंनेजर हूँ मेरा नम विनेश है कर दो, आइए, आपलो साइड में जाइए, प्लीज, प्लीज, आपलो साइड में जाइए, आइए, आइए, पुरा आइडिया सेल कर दो, यह सेल कर दो छेरा तो बिलकुछ सूच गे है, लाल ओगे से एसा लगो बाद है, किसी जहरिली चीज ने कटा हुगिसे, आपके साथ शादी होने वाली थी दिख्षा की जी हाँ, मेरा नाम अनुजी अनुजी बताओ की इग्जाट्ली यहाँ पर हुआ क्या था सब पहले पंडी जी ने हम सब को मंडप में बुलाया फिर विदी के नुसाद मैने और दिख्षा ने एक दुसरे को माला पहनाई और फिर हम फेरे पूरे ही करने अवाले थे कि उससे पहले ही दिख्षा अचानक चिलाई और मंडप में किर गई अचानक? जी अचानक फिर कुछ कहा उस वक्त उसने? कुछ बोला? जी कुछ कहा तो नहीं काफी काफी बेचेन हो गई थी पुरा चेहरा लाग पड़ गया था और सब इतना ही कह रही थी कि उसके गले में कुछ रहा था क्या? गले में क्या? मैंने वही पूचा था देक्षा था ने कि उसके पहले उसने तम तोड़ती आप तीक्षा की? मैं तीक्षा की चाची रिमा और ये पेरे पती है सूरच और तीक्षा के माबा? वो इस दुनिया में नहीं रहे है हम दोनों ही उसके लिए सब कुछ थे जड़िक लड़की यहासी कुछी आती है शादी के मंदब में फेर लेने के लिए अचानक कुछ होता है और दो मिनट में इसकी मौत हो जाती है फेड़ी, प्लाश को फॉरंसे क्ला बेज़ता हूँ देखे हम समझते हैं कि आप लोगों पर क्या बीत रही है पर तैकिकात करनी तो ज़रूरी है कोई बात नहीं हो फेसर आप लोग दीक्षा के बारे में जितनी ज़्यादा जनकारी देंगे हमें इस केस में उतनी मदद मिलेगी देख्षा एक बहुत हस्मुक लड़की थी हर लड़की की तरफ वो भी बहुत खुश थी कि इसके शादी होने वाली है बस शादी की वक्त अपने माबाप को याद करके थोला भावुक हो गई थी वो आपने का कि हेरे लेते वक्त देख्षा को कुछ हुआ वो अचानक चिलाई और मंडप में गिर गई जी और अपना गला पकड़ रही थी वालो उसे बहुत दर्द हो रहा हूँ अच्छा देख्षा को कोई बीमारी थी क्या I mean blood pressure, diabetes वगएर नहीं ओफिसर उससे ऐसी कोई बीमारी नहीं थी Aisā हुआ क्या होगा इस DEEK्षा के साथ इस शादी के मंडप में उसे दम दोरना पड़ा सालीं के कुछ पता चेला किसöl एस दीक्षा की बोस दीक्षा की मोत मातो केशी किसी के जहर से बग हो बग है किसी हत्यार से बग है तो फिर बस इस लड़की की मौत अलर्जी से हुए प्रत्यूर जल्ड इस लड़की का पूरा शरीर लाद हो गया यह देखिए इसके हातों पर इसके चेरे पर यह रहशेद हो गया और इसा तभी होता है जब शरीर किसी ऐसी चीज के संपर्क में आता है जो उसके शरीर को बर है अबरदस्त रियक्ष्शन होता हैं मगर अलर्जी कि सचीज की वह यह इसे जट अब इंसान को तो किसी भी चीज से अलर्जी हो सकती इसी कि सी को ढूल से पर्फ्यूम से यह तक के खाने पीने की चीज़ों से भी जोते मुंफली दै किसी भी धी संचीक थीज से अलर्ज ह लेने की नली इतनी बुरी तरह से सूच गई कि ये बेचारी सांस भी नहीं लेपाई वहीं कि महीं इसकी मौत होगा तो पर क्या क्या खाया इसने सांखे जिसकी वज़े से इसे अपनी जान से हाथ दोना पड़ा बास अभी तक इसकी अटॉपसी नहीं कि अटॉपसी करने के बात पता लगेगा कि इसे किसी खाने की चीज से अलर्जी हुई है या नहीं सर्थ, दिक्षा की आंटी बता रही थे कि मंडप में आने के बाद अचाना इसे कुछ हुआ ये इसने अपना गला पकड़ लिया कुछ बोलने की कोशिश कर रही थी अगर अचाना गिर गई और फिर इसकी मौत हो गई अगर अभी जी इते एक बात समझ में ने आ रही है अगर दिक्षा को किसी बात की किसी चीज की ऐलर्जी थी तो ये बात उसके अंकल आंटी को तो पता होने ही चाहिए थी, है ना आप लोग दिक्षा की अचाना, मौत की वज़ा का कुछ पता चला? हाँ क्या बता चला? क्या हुआ तो मेरी बच्ची को? ऐलर्जी ऐलर्जी? कैसी ऐलर्जी? क्या दिक्षा को किसी चीज से ऐलर्जी थी? किसी चीज से उसे उत्ते जना होती हो जिससे जलन या परेशानी होती थी उसे? देखिए, मंडप में भी दिख्षा किसी ऐसी ही चीज के संपर्प में आई थी जिसकी वज़े से उसे ऐलर्जी हुई और वो ऐलर्जी परदाश नहीं कर पाई पर ऐसी कौन सी चीज हो सकती सर्थ यही पता करने के लिए तो हम लोग यहां आएं आप लोग साथ में रहते थे तो आपको तो पता ही होगा कि उसे किन-किन चीजों से ऐलर्जी थी जैसे कुम-कुम, धुआ या फिर फूल वगया धूप और अगरबती तो वो रोज करती थी और पूजा के बाद पहले अपने माते पर और फिर हम दोनों के माते पर कुम-कुम का दिलक लगाती थी कोई और वस्तु जो उस दिन शादी के मंदप में माजूथ हो जिसके वैसे उसे ऐलर्जी हुई हो मुझे नहीं लगता सर कि इनने कुछ पता होगा क्योंकि अगर इनने कुछ पता होता तो वह बस्तु वह बढ़ने ही क्यों देते सर अगर क्या उसने हमें कुछ बताया है नहीं उसने एक बद इशारा भी कर दिया थो तो हम उस्तु उसको वहां से तुरन धड़वा देते उसर पर पता कैसे चलेगा कि देख्षा को किस चीज़ से अलर्च ने थी एक किसा हुए था उसके साथ कैसा किसा कहा कुछ दिनों पहले हम जब होटल में खाना खाने गए थे तो अचानक वो बेचेन हो गई थी हाँ सर, उसकी आखें भी लाहा हुग थी और गला भी सुपने लगा था यूप लोग पूछा ने किस चीज़ था था उसे आपषा था अमने दो उसने कहा कि किसी खाने की ख़श्बु की वज़े से फरिशाने हुई यह यह किस खाने की मज़े से ओग था यह तो हमने नहीं पूछा उसने कहा कि वह ठीक है तो हमने ज़्यादा जोर नहीं दिया सर नहीं सकता है दिक्षा को किसी सबजी अफल की अलरजी हो असर और उसने गल्दी से उखा लिया और उसकी मौत हो गई अगर ऐसा कुछ खाया होगा तो दिक्षा के पेट में ज़रूर इस चीज के अंश मिलेंगे नहीं दिया दिक्षा के पेट में खाने की कोई भी चीज नहीं मिली उसने कई घंटों से कुछ भी नहीं खाया मुझे लगता है देया, शादी के हाल में जो बाकी की चीज़े थी, जैसे पूजा का सामान वगेरा, उनमें से ही किसी चीज की वज़े से दीक्षा को अलर्जी होई है, हाँ, रोके बाइ यह अनुचर दीक्षा के मंडप के नीचे की हर एक चीज का सेम्पल ले लो, यह फल, फूल, विदी की सामगरी, कुछ भी चूटना नीचे है, सर अगर दीक्षा को हवनकून से निकलने वाले धुए से ऐलर्जी थी, तो उसका तो सेम्पल मिले गई नी, निकल, यह हवनकून उनके अंडर बची हुए लकडिया है न, उनका भी सेम्पल ले ले लेना, सर, सर, क्या हुआ था, कुछ पता चला दिक्षा, मैं साब ताकिकात जारी है, आप यह बताए आपको इस फंक्शन के दौरान बोरे टाम यही पे थे, जी सर, तो मुझे हर चीज की डिटेल्स चाह लंच किया, उसके बाद अपने-अपने कबरों में तयार होने चले गया, फिर? फिर हेरों के समय उन्हें बुलाया गया, वर ने वधू को, वधू ने वर को वर माला पहनाई, पंडी जी ने उसके बाद हेरों की रसम चालू कर दी, यह शादी की विधी की सामगरी कुन ला पंडी जी ने जो लेश्ट दी थी, उसे ओडर करके आमने पहले ही मंगवा लिया था, आप लेकर रहे थे? जी मिश्चर दिनेश, मैं आपको एक बात बता तो, दीक्षा ने इस मंडब के नीचे किसी चीज को हाथ लगाया, जो उसके लिए घातक साबित हुआ, फिलाल तो हम यहां के सारे सेंपल्स लिए जा रहे हैं, लेकिन जरुवत पड़ी तो आपको भी वीरों में आना खुलो के माला में यह? साथ, यह देखिए? यह देखिए? यह दो देखे, मशरुम्स मशरूम? दीक्शा की बरमाला में मशरूम ओ, नहीं का इसका मतलब इस दीक्शा को मशरूम से ऐलर जी क्या हुआ अथान की दिरा, चेहरा एसा मुर्जाय हुआए? मशरूम की वज़े से मशरूम की वज़े से? हाँ, और बस इन्ही मश्रूम की वज़े से देख्षा की माथ हुई है क्या? मश्रूम से माथ? बड़ी अजीब बात है हाँ, और ये मश्रूम से हमें देख्षा की वर्माला में से मिले देख्षा की वर्माला में मश्रूम? किसे हो सकता है? हो सकता है तारिका जीना कहा तो सही कहा होगा क्यों तुम को कोई प्राव्लम है क्या है यह मज़े कुछ प्रॉण यह मश्रूमं तेसने भी तेस्ब सेउने कौने मात का ओओ दुचंप पहनी उसे मश्रूम को मशरूम से अलर्जी थी लेकिन सर वो कौन हो सकता है वो कौन हो सकता है ये दिख्षा के घर वाले या फिर वो फूल वाला जिसने वर्माला बनाई वो बताएंगे मेरे क्ता हूं कर दो अधिक्षा के से लर्जी थी अधिक्षा के से लर्जी थी कुछ पता चला दिख्षा को मश्रूम के अलर्जी थी मश्रूम के अलर्जी आप लोग जानते थे इसके बारे में जी हां मतलब दिख्षा को मश्रूम पसंद नहीं थे ये बात तो हमें पता थी लेकिन इस बात का ये नतीज आएगा ये तो हमें अंदाजा ही नहीं था लेक दिक्षा के फूलो आले हार में थे क्या? जियाँ, वो मश्रूम किसी ने जान बूच कर उस फूलो आले हार में लगाये थे जिससे दिक्षा की विंड पाई प्यानी की सांस ने लेकी नली में कुछ इरिटेशन होई उसकी वज़े से उसकी सांसे बंद हो गई जान बूच कर? जी हाँ, वो जानता था कि दिक्षा को मश्रूम से अलर्जी है और वो ये भी जानता था कि मश्रूम दिक्षा के लिए जान लेवा साबित हो सकते है आपका यह कहना कि इसे दिक्षा की जान ली है फून हुआ है दिक्षा का और हत्यार है, मश्रूम देनें, स Això कौई दिक्षा को क्यो मारना चाहेगा यह तों भी जाना चाहते nesse कोई दिक्षा का दुशमन है कहा नहीं सर, उसका तो कोई दुशमन नहीं था अगर आपलों को ऐत्रास नहीं हो, तो क्या हम हम दिक्षा की कमरे की तलाशी ले सकते हैं दिक्षा की साथ यह आदमी कौन है अफिसर यह सुमित है एक्षा का पहला मंगेता है यहाने दिक्षा की शादी पहले किसी और की साथ तही हुई थी जी हाँ लेकिन शादी वाले दिन ही मंटब पर शॉर्ट सिर्किट के वजय से बहानक आग लगई इसमें कई लोग मारे गए मरने वालों में सुमित भी था जी हाँ अचा जब आग लगी उस वक्त दिक्षा और आप लोग कहा थे पताईए आप सब लोग उस वक्त कहा थे हम लोग मंटब छोड़कर वापिस आ गए थे मंटब छोड़के वापस आगे थे लिए क्या वाज़े थे शादी वाले दिन दिक्षा को पता चल गया कि सुमित गयर कानूनी धंदे करता था इस पात को लेकर दोनों में बहुत पैस हुई दिक्षा न उससे अपनी शारी तोड़ दी और और हम लोग वापिस आगे और आग उसके बाद लगी जी हाँ सुमित का सुभा अच्छा नहीं था गुस्सा करना लड़ाई जगला करना गाली को दोच करना यह सब उसकी आदत थी सर इस पे शक किया जा सकता था वो सुमित तो पहले ही मर चुका है सर अब हम कैसे पता लगाएंगे कि दिक्षा के हार में मश्रूम्स किसने लगाए थे वो तो हार बनाने वाला ही बताएगा हाँ हाँ सारी मालाँ में गुलाब के फूल रहेंगे टेंशन मत लीजे आप हाँ हाँ नौबे तक डिलीवरी हो जाएगी वह साथ क्या चाहिए आपका मश्रूम की माला मश्रूम की माला? देखे, हम मश्रूम की माला नहीं बनाते हैं और नहीं मश्रूम बेचते हैं कल जो सामुईक विवा हुआ था उसमें तुम्हारे यहां से पाच पर मालाओं की डिलिवरी हुई थी जिसमें से एक में मश्रूम लगाए गए थे क्यों? हाँ, डिलिवरी जरूर मेरे यहां से हुई थी लेकिन हमने कोई मश्रूम नहीं पर रह था उसके अंदर उस माला में लगे हुई मश्रूम की वजए से एक लड़की को अलर्जी हुई और उसकी मौत हो गई क्या? मौत हो गई? सर मैं सच खह रहा हूँ सर हमने एसी कोई माला नहीं बनाई जिसमें मश्रूम हो सर देख, सच सच बताते हैं पस माला में मश्रूम आये कहां से? सर मुझे नहीं पता कहां से आया उन मालाओं को मैंने अपने हाथों से बनाया था और उन टोक्री उको मैंने इन पेपर से पैक किया था इन गोल्डन कलर के पेपर से, सर मैंने यकीर कीजिए, सर अगर मालाओं में मश्रूम इसने नहीं मिला है तो फिर किसने मिला है? दिनी जी और शादी के वहर माला के टोक्री आपने अभी भी संबल कर रखी है? जी सर, समाल के रखे, अभी तक नहीं पकवाई है तो लाई है अजर आमें चेक कन नहीं हो कुछ देख रहे हो तुम दोनो? हाँ सर बाकी सभी टोक्रियों पर कोल्डन कलर का पेपर चड़ा हुआ सिर्फ ये एक टोक्री है इस पर सिल्वर कलर का पेपर है ये नंबर्स इनका क्या मतलब है? मेडम हमने कपल्सकों कुछ नंबर दिये थे तो वही नंबर्स हमने टोक्री पर डाल दिये और दिक्षा और अनुछ को कौन सा नंबर दिया गया था? चार नंबर चार नंबर देलिवरी किसमे ले टोकरियों की? सर, फूल वाले से डिलिवरी तो हमने ही ली थी लेकिन मैं बहुत बिज़ी था तो रवी को हमने प्रॉप रॉप रूम की चाबी देती थी कि वो टोकरिया वहाँ पर रख दे प्रॉप रॉप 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 कहा है आपका प्रॉपरूम? सर इस सरा. एक जिले निकाये? आये सर. आप ये टोकरिया लेकर आये? आये. तो ये है वो जगे, यहां पर ये सारा शादी का सामान रख़ा जाता है, है? टोक्रियां यह इह ही पर रखी ती जे, यहां, अश्टेबल पर केचा है। ठीक है, विजट शुया, काम करो, इस जगे का पुना-पुन अचान, और रुदे को कुछ मिलता है क्या है, दरू किसी ना किसी ने तो यह अंदर आके शेड़ शाड़ की है, वर्मालाओं के साथ, सर, लेकिन सर, इस कमरे में स्टाफ के लावा और किसी को आने के पर्मेशन न नहीं होती है, किसी को नहीं छोड़ते हैं, किसी को भी नहीं है, अब कंदासा बिल्कुल सही निकला, मश्रूम्स, शायद जल्द बाजी में यह मश्रूम यहीं छोगे है, आँ, इसका मतलब है यह मश्रूम, दिक्षा की वर्माला में, यहीं पर लगाए गए, बताएए दिनेश जी, क्या कहना है आप, लेकिन सर, यह कैसे मुम्किन है, ऐसे मुम्किन है, चाबीस है, चाबीस ही इस, कमरे का ताला खुलता है, है न, और आपने क्या कहा था, कि जब यह टोक्रिया वर्माला की दिलिवरी के लिए आई थी, तब आपने चाबी रवी को दी थी, दी थिया नहीं, जी सर, तो हो सकता है स्कून में रवी का हाथ हो, बता रवी, बता, इतनी सारी टोक्रियों में से, सिर्फ दिक्षा की वर्माला में मश्रूम लगे कैसे, मैंने कुछ नहीं किया है सर, लेकिन इस कमरे में तो सिफ तुम ही आय थे ना, मेरा विश्वास कीजिए सर, मैं तो यहां यह टोक्रियां रखके वापस लोट गया था, तो यह वा देते, कैसे हुआ यह, एक मिनिट सर, लेकिन जब यह टोक्रियां रखके मैं बाहर ताला ल किया आवाज, इता कोई सामान गिरा होगा, क्या नया बवाल, इना तो सब ठीक है, बाहर से आई होगी, तो रवी, तुमारे कहने के मुताबिक, वो जो भी कोई अंदर था, तुमारे जाने का इंतदार कर दा था, जैसे तुमने कमरे को ताला लगा और निकल गए, उसने वरमाला के साथ छेड़ चाड़ की, और सर, उन नंबर्स की मदद से, खुनी को पता चल गया कि दिक्षा क की टोकरी कौनसी है, हाँ, लेक बात समझ में नहीं आ रही है, तो जो भी कोई अंदर था, जिसने ये छेड़ चाड़ की होगी, वो तमरे के बाहर गया कैसे है, हो क्या है? ये देखो, ये देखो, ये जो भी कोई है, यहीं से भागा, यहीं से, और ये सारे काच वापस लगाने के बाद बाहर से, ये लास्ट वाली काच हड़वडार में चूड गई, बाहर चल कर देखते है, यहां से भागा है वो, यहां से, सर, उस गमले में कुछ है, क्या है, देखो, सर, कोई लकड़ी की कीचिन का टुकड़ा है, इन सर, ये कीचिन किसके हो सकती है, फूनी का, हा, वो सकती उसकी कीचिन, शायद ऐसा हुआ होगा, जब वो खुनी यहां से भागने की कोशिश कर ला था, तो शायद उसकी कीचिन यहां कहीं पर भी अटक गई होगी, लकड़ी की होने की वज़े से तूट गई, और ये हिस्सा गमले के अंदर गिर गया है, मुझे ये कुई अक्षर लगता है, हा, रिजन, है तो अक्षर ही, दुरल कोई अक्षर ही है, वगर कौन सा अक्षर है पता चल जाएगा न, तो समझ लो कि खूनी का भी पता चल जया, ये मुझे ओ भी नहीं लगता, वह भी नेलन था, क्योंकि देखो, अगर यह उ हो तो, उसके दोनों चेड़े तूट जाते हैं, मगर यहां तो सिफ यह एक ही चेड़ा टूटा हुआ है यह क्यों भी नहीं हो सकता है, क्योंकि क्यों भी ओ की तरह गुल होता है हाँ, और फिर यह अच्छी तरह से गूल भी नहीं है, एक ही हो सकता है, अभी जीद, अगर यह एस अक्षर है, तो हो सकता है, खोनी का नाम इस एस अक्षर से शुरू होता है सूरज से तो दिख्षा के अंकल का भी नाम है, सूरज, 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 वैसे सर, ऐस एक और आदमी है, जो इस केश से जुड़ा हुआ है, को, सुमित, हाँ, सुमित, लेकिन सर, सुमित तो मर चुका है, लेकिन मिनित हम यह कैसे मान ले, सुमित मर चुका है दिख्षा की पहली शादी के फंक्षन में जो आग लगी थी, उसमें सुमित जलके मर गया था सर, कोई भी नहीं बचाता मुदर फ्रेडी, दिख्षा की घर वालों ने हमें क्या बताया ता मालूम है न, कि जितने भी लोग उस आग में मरे थे, उन सब की लाशे नहीं मिली, तिर्फ थोड़ी लाशे मिली, और वो भी पहिचान में भी नहीं आ रही थी, कि किस की है ये सुमित अभी भी जिन्दा है, मरा नहीं है ये, जिन्दा है सर, इस सुमित को पकड़ना होगा, इसके एक पोटो है हमारे पास, उसका चेहरा साफ में दिख रहा है उसमें, तो फिर अभी जीत? पता लगाओ, ये सुमित रहता कहा था, करता क्या था, उसके आफिस में जाओ, उसके दोस्तों से मिलो, कहीं न कहीं तो उसने अपना चेहरा छोडा ही होगा जी हाँ, मिस्टर राजीव, जी हमें आपके दोस्त और कॉलीग मिस्टर सुमित के बारे में जानकरी चाहिए सुमित? उसकी तो कुछ समय पहले? जी हाँ, वही हमें आपके ओफिस, गुट फाइनांस से पता चला है कि एक आप ही है, इसके साथ सुमित की बनती थे और वो सिर्फ आप की बात कभी-कभी मान लिया करते थे जी हाँ, बात यह है कि सुमित बहुत गरम दिमाग का था और उसमें पेशेंस तो बिलकुल नहीं थी चोटी-चोटी बात को लेके चिड़ जाया करता था और इसी कारण उसका आफिस में आए दिन किसी ना किसी से जगडा होता था आप दोनों इतने करीब थे तो उनकी कोई फोटो तो होगी ना आपके पास सॉरी माम, फोटो तो कोई नहीं है कुछ तो होगा अब आफिस के किसी पार्टी की फोटोज, किसी दोस्त के बर्ड़े पार्टी की वीडियो रिकॉर्डिंग, कुछ भी कुछ भी जिससे पता चल सके कि सुमित दिखता कैसा था आशीश की शादी ये आशीश कौन है? आशीश हमारा कॉमन फ्रेंड है, उसकी शादी में हम सब लोग गए थे सुमित भी वहाँ आया था आशीश के पास उसकी रिकॉर्डिंग है आशीश का पता बताईए सर सर ये आशीश की शादी की सीडी मिल गई है सर इसे देखतर पता चल जाएगा कि सुमित इखता कैसा? चलो चला कर देखते सर ये है सुमित, ये चश्मेवाला बार-बार चश्मा उपर कर रहा है सर आपने देखा इसको चश्मा ऐसे उपर करने की आदात है लगता है हाँ, यूँ सर ये रहे सुमित के बैंक अकॉंट की डिटेल्स सुमित ने बीच जनवरी को अपने अकॉंट से सारे पैसे निका लिये थे सुमित ने बीच जनवरी को अपने अकॉंट से सारे पैसे निका ले? कि अभीजीत? इक्षा की घरवालों ने तो हमें कहा था कि 16 तारिक को शादी के मंदप में आग लगी थी 16 तारिक को जिसने सब लोग मर चुके थे यहां तक इस सुमित भी जुका था तो फिर भीच सारी को सुमित ने यह पैसे निकाले खेसे मैंने कहा ना यह जिन्दा है सुमित जिन्दा है और उसने दिक्षा दे बढ़ला भी लिया हलो, CID Bureau हाँ सुराजी क्या? क्या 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 नाम लिया? आप चिंता मत किजी हम लोग पहुंच रहे हैं सार कुछ गुंडों ने सुरज पर हमला किया है और यह अनुष को फिड्नाप भी कर लिया है यह गुंडे काला नगर की बात कर रहे थे सार अबजित, दयाको को सुरज के घर पोच्चने के लिए अब लोग कालान अगर चबते है अब यह तो दर्वाजा ही ने कोल जए हमारे पर इतना ताइम भी है ज़र है यह क्या यह कव्दा तो पुरो फैस मैस में गया मैं ज़रू कुछ हुआ है इक्षा के पिताजी ने इसे जगे का नाम बताया था क्या सर उन्होंने किड्नैपर्स की बाते सुनी इड्नैपर्स अनुच को अनुच को आला नंगर ले जाने की बाते कर लेते इड्नैपर्स ने ज़रूर अनुच को यहाँ जंगल मी ज़ुपा कर रखा होगा इसे आवाज आरी इसे आवाज आरी श्रिया जो दिस एम्बलेज को फोन करो श्र। इसने के एगए? किसने मारे कुलिया? इने तो कही को नहीं लगे इसे वो? वहन थे वोलो? स्र॥ स्र॥ और आपकी बीवी का है? स्र॥ वह? बोली यह? स्र॥ ज्याका मुफूब स्र॥ स्र॥ जरा अनुज को फोन लगा के देखू स्र॥ स्र॥ पहले दिक्षार फिर उसके अंकल और अभी अनुज कहीं अनुज उसका अगला शिकार तो नहीं भूचा सर हाँ पर उसका पून नॉट रिचिवल आरा है का? अनुज को फोन नॉट रिचिवल आरा है हाँ सर तुमारे फोन में निटोक तो है अगर अनुज को जंगल में चुपा के रखकर तो उसका फून तो और नुदा चुए था हाँ जाब जाब क्या दिखाना चार रहा है जाब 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 सरजन जाब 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 जाबी वह यह टूटी वी कीचेन उस प्रॉप्लम के बाद जो हमें टूटावा अल्फबेट मिला था शायद वो फिसी कीचेन का हिस्सा है इस टूटे वे अल्फबेट आइसका और आइसका मतलब सुमिथ? प्रॉप्लम वे प्रॉप्लम सुमिथन अनुश को किढ़नाब किया सुमिथ जी अनुश को बचाने की कोशिछिक हरर। और सुमिथ ने इन थर गोली चला ली सुमिथ यह सुमिथ नहाँ कहीं भी है अशे खोद के निकाहना पड़ेगा नोग जीखने के याज दो अधर से आगा अनुच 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 मोटे बचालो बीस अनुच शर्णो एक गलाओा अनुच शर्णो ऑचानलो अनुच कुछ नहीं होगा, अनुच्छ! लगता है, अकल जे बहुत दुश्मानी है तुम्हारी? इसलिए C.I.D. हुले से पंगा ले रहती हैं? कौन हो तुम? क्यों अकवा किया अनुच को? साथ, हमें काम करने के पैसे मिले थे, और कुछ नहीं पता. किसने का अता करने के लिए ये? किसने दिये थे पैसे? कौन! साथ, चेरा नहीं देखा, एक ही बार मिले थे. एक बार मिले है ना? तो पर चेरा कैसे नहीं देखा? बहुत अंधेरा था, साथ. और अंधेरे में उसका चेरा ठीक से दिखाए नहीं दिया, साथ. यू नहीं दिख रहा था, अंधेरे में? साथ, बड़ा सकाला चसमा पान रखा था, इसलिए साथ नहीं दिखाए दिया. अब तो साथ दिखा देंगे अम तुमें. निखिल, ले जाओ इन दोनों को. साथ, साथ. आनुझ. अच्छा होगा साथ, अब ताइम पर आगे नहीं तो, इन दोने तो मुझे मारी दिया हो तो. कुछ नहीं होगा तुमें, अनुझ. अब हम लोग आगे ना, कुछ नहीं होगा. ये बताओ, कैसी हुआ ये साथ, कब हुआ? साथ, मैं और अंकल घर पे बैठे हुए था, अँटी नहीं थी. अचाना कि ये दोनों किद्नैपर्स घर में गुसा. और इनोंने मेरे सर पर बंदूग रख दी. इनसे बज़कर अंकल ने आपको फोन करके इतिला तो कर दी. लेकिन इन किद्नैपर से अंकल की बात सुन ली. और तुरांत अंकल को गॉली मार दी. और मुझे जबरज़सी उठा के यहां ले आई. और रानी, कौन है सर जो, जो मेरी जान का दुश्मन बना बैठा है, सर. वो जो भी कोई है, अनूच. यहीं परे आस-पास. सब सुन रहा है, सब देख रहा है. वो जानता है. लेकिन सर, मैंने तो सुमिद को कोई भी तकलीफ नहीं दी. अब तो दिख्श्या की भी मौत हो चुकी है. तुम मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ ऐसा? अब क्या होगा सर? अब तुम पर कोई हमला नहीं करेगा, अनूच. हमला तो हम करेंगे. वैसे तुम चश्मा तुन नहीं पहनते हो है ना? तो फिर यह... कहा है चश्मा तुम्हारा? अनूच! अनूच! जब पाद भाग लिए, तक है होंगे. पानी वानी प्योंगे, Mr. Anujjiyya. इस्ट उमित कहुंगे? अनूच जीत फिर उनूच जीता है? तुमूच जीता हुआ नहीं पानीवानी प्योंगे, Mr. Anujjiya. तुमित कहुंगे? हथियार है भी और नहीं? इल छोड़ दो छोड़ दे? बात दोड़ा है Mr. Anuj मगर CID को बेवको बनाना आसाननी है Mr. Sumit हाँ हाँ दिक्षाद से बर्ला लेना जाता था मैं क्योंकि उसने शादी वाले से भारे मंड़प में उसे शादी तोड़के मेरा और मेरी फैमिली का अपमान किया था दिक्षाद उसे शादी नहीं करना चाहती थी तो क्या तुम उस पर जबर्दस नहीं करते हैं लेकिन यही बात वो मुझे शादी से पहले भी पता सकती थी ना उसने शादी वाले दिन मुझे क्यों पता है यूकि उसी दिन उसे तुमारे गैर कानूनी कर्टूतों के बारे में पता चला था यह क्यिंगा दून वही हम बचारी नहीं को बिचारी तो थे मेरे माबाप मेरे भाइन कि जो उस मंद उसमिस लगी आग में जलकर मर लेकिन लेकिन मेरा चेहरा जल गया तो तुमने प्लास्टिक सर्जेरी करवाई नया नाम लिया नया चेहरा बना नहीं जिंदगी बन गए और फिर दुबारा तुम दिख्षा की जिंदगी में गुज गए तुम इसके करीबा है उसे शादी के लिए मना लिया और शादी के मंतब तक उसे ल तरीका भी क्या अजमाया मश्रूम से मौप क्योंकि तुम दिख्षा के इतने करीब आ गये थे तुम जान गये थे कि उसको मश्रूम से अलर्जी है तुम जान गये थे कि उसको मश्रूम से अलर्जी है तुम जान गये थे कि उसको मश्रूम से अलर्जी है तुम जान गये नया चेहरा नई जिन्दगी मगर आदतें वही पुरानी नाग पर चश्मा ठीक करने की आदत उसी आदत ने तुम्हें फसा दिया अनुज उसी आदत ने भगवान ने तुम्हें आग से बचा कर एक नई जिन्दगी दी थी मगर बदले की आग में तुमने वो भी गवा दी पेचारी दिक्षा को मार डाला तुम्हें तो फासी हो करी रहेगी for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos